हलो फ्रेंंज, आज हम जानेंगे कि आप अपना गोल कैसे सेट कर सकते हैं और इसका क्या महत्व है? तो आइए, पहले जानते हैं कि गोल होता क्या है? गोल यनि एक लक्ष जिसे आप पाना चाहते हैं, जिसके लिए आप प्लानिंग और महनत करते हैं इसे एक एक्जाम्पल की हल्प से समझें तो मान ये कि कोई आगे चलकर लाइफ में टीचर बनना चाहते हैं, तो वह उसका गोल है उस गोल को पाने के लिए महनत और प्लानिंग दोनों ही जरूरी है आप जानते हैं कि गोल सेट करना हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों होता है गोल सापको लाइफ में फोकस्ड रहने में हल्प करेंगे गोल सेट करने से आपकी प्लानिंग और स्ट्राटिजाइजिंग स्किल बहतर होंगे गोल सेट करने से आप समय से चीजें अचीव कर सकेंगे गोल सेट करने से आप अपने बिहेवियर में डिसिप्लेन और फोकस विकसित कर पाएंगे पहले जान लेते हैं कि गोल्स आपकी लाइफ बहतर कैसे बना सकते हैं उदाहरन के लिए यदि आप कहीं जाना चाहते हैं तो आपको वहाँ जाने का सही तरीका जानना होगा लेकिन उससे पहले आपको ये तैय करने की जरूरत है कि आप कहां जाना चाहते हैं और वहां जाने का purpose क्या है? एक बार जब आप ये तैय कर लेते हैं, तो आप अपने destination तक पहुँचने का रास्ता चुन सकते हैं. Goal सेट करने से सही जगह पर और सही समय पर पहुँचा जा सकता है. यदि आपके जीवन में कोई goal नहीं है, तो आगे चल कर आपके जीवन का कोई अर्थ नहीं रहेगा. आप लगातार खोया हुआ महसूस कर सकते हैं, और कई बार आपके जीवन की स्थिती अन्य लोगों के decisions पर निर्भर करेगी, ना कि आपके कारियों पर. आप अपने लिए goal सेट करके focused रह सकते हैं. तो चलिए जानते हैं कि goal सेट करने से आपकी planning और strategizing skills कैसे बहतर होते हैं. लक्षे निर्धारित करने से आपकी विचार प्रक्रिया भी मजबूत होती है. इसलिए भले ही आप किसी problem में पढ़ जाएं, आप उस problem से निकलने में कामयाब होंगे क्योंकि आपको अपने goal तक पहुँचने के लिए plan बनाने और strategy बनाने की आदत है. आईए जानते हैं कुछ tips जो आपको goal सेट करने में मदद करेंगे. क्लियर goal सेट करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आप क्या achieve करना चाहते हैं और आप इसे कैसे achieve कर सकते हैं. ताइम बाउंड तरीके से goal अचीव करने का plan करें. जैसे अगर आपके पास एक घंटा है, तो आप एक घंटे में किन chapters को revise करेंगे? ये तै कर लें, और एक घंटे बाद ये देखें कि आपने उन chapters को revise किया या नहीं. टाइम बाउंड तरीके से goal सेट करने पर आपको यहीं फायदा होगा कि आप जान सकेंगे कि आप अपना goal अचीव कर पाए कि नहीं. Achievable goals set करें. इसका मतलब है realistic timelines तै करें और ऐसी activities involve करें, जो उतने समय में की जा सकती है goal अचीव करने के लिए. आप जिन goals को अचीव करना चाहते हैं, आपको उनहीं की दिशा में प्रयास करने चाहिए. उदाहरन के लिए अगर आपका मकसद fashion designer बनना है, तो किसी ऐसे institute में admission हासिल करने का रखें, जो fashion के बारे में सिखाता हो. अब जानते हैं कि अपने goals को अचीव कैसे करें. सबसे पहले अपना goal निश्चित कर लें. फिर उस goal की एक समय सीमा तै कर लें. उस goal को पाने के लिए focus रहें और अपने आपको motivate करते रहें. मुश्किल लग भी रहा हो तो हार ना माने. विश्वास रखें कि ऐसे आप अपना goal अचीव कर ही लेंगे. तो दोस्तों, आज आपने जाना की goals क्या होते हैं? Goals set करना कितना important है? Goals set करने के क्या फाइदे होते हैं? और Goals कैसे अचीव कर सकते हैं? और जानकारी के लिए आप हमारी career, job opportunities और interview readiness के वीडियो भी देख सकते हैं. Thank you and all the best!